Hello, good evening everyone. मैं Dr. Swati Sharma English Sutra में आप सभी का स्वागत करती हूँ और TourDeForceSeries का डे 14 है। आज सिर्फ मिल्टन के क्वेश्चंस हैं और बहुत अच्छे क्वेश्चंस हैं जो मैं आप लोगों के लिए लेकर आई हूँ, मतलब एक्सप्लेनेशन के साथ बहुत अच्छा जो है ये क्वेश्चन सीरीज़ ये वाली चल रही है। और एक मिनट का मुझे समय दीजिए। और ये रहा हमारा TourDeForceSeries का और इसका जो कोटेशन है जिसे स्टार्ट करने हैं करना है, the secret to getting ahead is getting started. आगे बढ़ना है तो सबसे पहले जो है पहले शुरुआत तो कीजिए, शुरुआत नहीं तो आगे बढ़ेंगे कैसे। तो चलिए इसी के साथ स्टार्ट करते हैं। और हमारा केवीएस इंग्लिश एग्जाम की तैयारी फ्री ऑन यूट्यूब, आपकी सफलता हमारा प्रयास, 12 तारीख मंडे से लाइव रोज क्लास 8 बजे मैं और आप मिलेंगे लाइव। और बहुत से लोग अभी भी इसको ये समझ रहे होंगे कि आ, इतना सीरियस नहीं हो सकता, पेड बैच की तरह नहीं हो सकता। तो मैं एक चीज़ आपको ये कहती हूँ, मैं जो कहती हूँ वो मैं करती हूँ, और जो मैं नहीं कहती या जो मेरे बस का नहीं होता वो मैं करती ही नहीं हूँ। तो मैं जो है अपने बिजी शेड्यूल में से कुछ समय आप लोगों के लिए निकाल कर, आपका भी शेड्यूल बिजी है, सबका शेड्यूल बिजी होता है, जो हमें समय दे रहे हैं उनका भी शेड्यूल बिजी है, हमारा भी बिजी। भाई चलिए हमारा तो है जो है, दूसरा भी तो अपना समय अपना इंटरनेट लगाकर हमारे पास आ रहा है, तो अगर उस वो मटेरियल जो मिलना चाहिए वो उसे क्वालिटी मटेरियल मिलना चाहिए। क्योंकि मैं ये मानती हूँ मेरे चैनल पे जो आता है वो क्रीम आती है, आलतू फालतू लोग मेरे चैनल पे आते ही नहीं, मेरे चैनल पे क्रीम आती है। और एक one more thing that I wish to discuss with you all, भाई पिछले कुछ 3-4 दिन से हमारे चैनल पर लोग दूसरे लोगों का, जो लोग और यूट्यूब पर पढ़ा रहे हैं या जिन्होंने उनसे जिनसे उन्होंने बैचेस वगैरह खरीदे, अब नाम तो मैं किसी का नहीं लूँगी, उनके बारे में लिख के जा रहे हैं कि वो जो हैं उनसे सेटिस्फाइड नहीं है या उनका बैच खरीद के वो परेशान हैं। मैं आपको एक सिंपल सी चीज़ कहती हूँ, I am not one of those people कि जिनको दूसरे की बुराई सुनकर अच्छा लगता हो। भाई हर कोई जो पढ़ा रहा है, जो टीचर है, वो अपने अपने तरीके से, अब आपको कोई ना कोई चीज़ तो पसंद आई होगी ना उनकी, जो आपने उनके बैच को खरीदा, उनके पेड बैच। अगर आपको कोई प्रॉब्लम है आप उनसे कहिए, एक पब्लिक प्लेटफॉर्म पर आकर आप मेरे चैनल पर मेरे कमेंट सेक्शन में किसी दूसरे टीचर के बारे में आकर अगर कुछ उल्टा सीधा लिख के जाते हैं तो पहली बात तो मुझे ये बात पसंद नहीं है। दूसरा, अगर आपके पर्सनल कुछ प्रॉब्लम्स हैं तो ज़रूरी तो नहीं है सबकी नज़र में वो टीचर ख़राब हो। आप सोचिए दूसरे का नाम भी तो ख़राब होता है ना। आपने भी कुछ सोच के उनका बैच लिया होगा, अब वो अच्छे होंगे तभी आपने लिया होगा, अब फिर आप उनको जाकर बदनाम करो, तो ये तो एक बहुत गलत चीज़ है। ये टीचर फ्रेटर्निटी के साथ भी एक गलत चीज़ है और मैं, मुझे ये चीज़ अच्छी नहीं लगती। तो मैं आप लोगों से रिक्वेस्ट करना चाहूँगी, आपके जो पर्सनल ग्रजेस हैं कुछ भी हैं, अगर कोई प्रॉब्लम है तो आप उनसे बात कीजिए, मगर प्लीज़ आप मेरे चैनल पर आकर ये सब मत लिखिए। पहली बात तो मुझे इससे कोई मतलब नहीं, दूसरी बात मैं उन टीचर्स पे आज तक आपके ग्रजेस पहुंचाऊंगी नहीं, मुझे, मैं तो जानती भी नहीं, और जिसको, जिससे प्रॉब्लम है बात उससे करनी चाहिए। इस तरीके से ये एक बहुत गलत चीज़ है। तो I just request you all कि मैं नहीं जानती लोग मेरे बारे में क्या कहते हैं, लोगों को अगर किसी के बारे में उल्टा सीधा सुनकर खुशी होती है, मगर मुझे लगता है कि ये चीज़ नहीं करनी चाहिए क्योंकि इससे बहुत सारी चीज़ें ख़राब होती हैं। तो I just request you all कि ये काम ना करें, क्योंकि पिछले तीन चार दिन से लोग कभी किसी के बारे में कभी किसी के बारे में उल्टा सीधा लिख कर जा रहे हैं और वो चीज़ मुझे अच्छी नहीं लगती, प्लीज़। ठीक है, चलिए, तो ये बारह तारीख से हम लोग मिलेंगे आपकी एक एवीएस इंग्लिश एग्ज़ाम की तैयारी फ्री ऑन यूट्यूब। ये हमारा ऐड है, यूपी टीजीटी पीजीटी का वीडियो बैच अवेलेबल है ऐप पर, जिसमें एक बैच है टीजीटी का, चार राइटर्स प्लस उसके चार राइटर्स और ग्रामर, फिर एक है पीजीटी का जिसमें टीजीटी पीजीटी दोनों इंक्लूडेड है, पीजीटी के राइटर्स, टीजीटी के writers, grammar and literary terms. तो आप इसको, और स्टडी मटेरियल आपको बुक फॉर्म में मिलता है। Seven eight nine five nine three seven double three eight पर कॉल कर लें। चलिए, पहला क्वेश्चन है, question number one, the name Lycidas is taken from which of the following Greek poets. तो सबसे पहले हम बात करते हैं कि लिसिडस जो है वो मिल्टन की पोयम है, 193 लाइंस की पोयम है, जिसमें उन वो एक एलिजी है अपने दोस्त एडवर्ड किंग की, जिनकी डूबकर मृत्यु हो गई थी, उस पर मिल्टन ने ये एलिजी लिखी है। It got published in Gesta Eduardo. और ये जो पोयम है इसमें जो लिसिडस जो नाम है वो कहाँ से लिया गया है? ये नाम लिया गया है थियोक्रिटस। थियोक्रिटस एक जो है, थियोक्रिटस के, के आइडल्स लिखे जाते थे। थियोक्रिटस लिखा करते थे आइडल्स, आइडल्स का मतलब होता है जो पेस्टोरल, पेस्टोरल्स होते हैं। थियोक्रिटस लिखा करते थे, आइडल्स लिखा करते थे, और जहां पर उसमें जो लिसिडस है वो एक पोएट के रूप में दिखाया गया। तो Theocritus was a Greek poet, he used to write idylls. Idylls का मतलब होता है the poems which are based on the rural background. उसमें एक पोएट थे लिसिडस, वहां से ये टर्म जो है लिसिडस ली। हालांकि ये हमें ओविड के में भी देखने को मिलता है, लेकिन थियोक्रिटस ने इसको आइडल्स में पोएट जो है उनको बताया है। तो दैट इज थियोक्रिटस। ये मैं हट जाती हूँ, आप लोग ये क्वेश्चन देख लीजिए और उसके बाद हम आगे बढ़ते हैं। हमारा क्वेश्चन नंबर टू, ये क्या हुआ, वो फिर से पी पी वो हो गई, करप्ट हो गई। Now the next one is which poet influenced Keats the Fall of Hyperion? Keats ने the Keats जो कि एक रोमांटिक पोएट थे, उन्होंने लिखी है द फॉल ऑफ हाइपीरियन। हालांकि ये एक फ्रेगमेंटेड एपिक है, ये भी uh, जो है ये बहुत ज़्यादा प्रभावित है मिल्टन के Paradise Lost से, और इन्होंने इसको इसलिए ही छोड़ दिया था क्योंकि इसमें कीट्स ने हाइपीरियन को लिखना इसलिए बीच में ड्रॉप कर दिया था क्योंकि उन्हें भी लग रहा था इसमें Paradise Lost से बहुत ज़्यादा सिमिलैरिटीज़ हैं, कुछ ओरिजिनल नहीं है। तो कीट्स की द फॉल ऑफ हाइपीरियन हालांकि एक अधूरा एपिक है, Fall of Hyperion is influenced from Milton's Paradise Lost, और इसमें बहुत ज़्यादा मिल्टोनिक जो मतलब मिल्टन की Paradise Lost का प्रभाव बहुत ज़्यादा इसमें देखने को मिलता है। तो कीट्स की हाइपीरियन जो है वो मिल्टन के Paradise Lost से प्रभावित है। And now the next question is, अरे यार क्या हो गया, बीच बीच में कुछ कुछ गड़बड़ हो रही है, अब क्या करूं, पता नहीं क्या गड़बड़ हो रही है। देखो जरा, अभी एक से ही चलता है फिर उसके बाद आ जाता है। अब देखो, देखती हूँ चला के, नहीं तो रोकना पड़ेगा फिर। है पता नहीं क्या हो रहा है आज, ये बीच बीच में पेन ड्राइव करप्ट हो रही है या क्या हो रहा है, तो बीच में क्वेश्चन जब मैं पढ़ती हूँ उसके बाद दिक्कत आ जाती है। चलिए आगे बढ़ते हैं। In which book of Paradise Lost does Milton refer to Agra and Lahore of Great Mughal? ये बहुत अच्छा क्वेश्चन है, ये क्वेश्चन नेट में पूछा गया था 2021 में, और इस क्वेश्चन के बारे में मैं आपको समझाना चाहूँगी। मिल्टन की Paradise Lost एक सेकेंडरी एपिक है। इसके बुक 11 में जब uh, जो एडम uh, को निकाला जा रहा है पैराडाइज से, तो जो एंजल उनको जो है आर्क एंजल माइकल उनको ग्लोरियस फ्यूचर दिखाते हैं, और उनको ग्लोरियस फ्यूचर में क्या दिखाते हैं, आगरा और लाहौर जो फ्यूचर क्रिएशन है गॉड का वो दिखाते हैं। आगरा और लाहौर के मतलब उस समय तक कि कितना ज़्यादा आगरा में एक जो है आर्किटेक्चर का नमूना होगा, और लाहौर के बारे में, लाहौर के बारे में मैं एक चीज़ आपको और बताना चाहूँगी कि लाहौर जो है ये लव, भगवान राम के बेटे लव के नाम से बनाई हुई सिटी थी लव जो है लाहौर। ये पहले कोई मुस्लिम जो है वो सिटी नहीं थी। लाहौर जो है वो कहा जाता है कि ये जो सिटी है इसको, इस सिटी को it's was founded by Luv, जो भगवान राम के बेटे, उनके बेटे के द्वारा इसको इट वाज फाउंडेड। और लाहौर के बारे में, और लेकिन मुगल्स के समय जो लाहौर और आगरा था उसका, उसका जो आर्किटेक्चर था वो बहुत ही उम्दा जो है वो हो चुका था। तो मिल्टन ने, जो कि एक सेवनटीन सेंचुरी पोएट थे, उन्होंने अपनी बुक Paradise Lost के बुक 11 में, बुक 11 में उन्होंने ये बताया है कि, आ, कि उन्होंने मतलब ये दिखाया है कि जो ए, माइकल है वो एडम को दिखा रहे हैं कि माना कि तुमको निकाला जा रहा है पैराडाइज से, मगर ये मत सोचना कि तुम्हारा भविष्य अंधकार में है। बहुत फ्यूचर मतलब जो गॉड की जो फ्यूचर क्रिएशंस हैं उनमें इतनी मैजेस्टिक बिल्डिंग्स भी हैं। तो ये है बुक 11 में, ये डिस्क्रिप्शन जो दिया गया है ये बुक 11 में दिया गया है, Agra and Lahore of Great Mughal. Which of the following is not correctly matched? इनमें से कौन सा करेक्टली मैच्ड नहीं है? Ode to the West Wind terza rima में लिखा गया है, तीन तीन लाइन के इंटर कनेक्टेड जो हैं वो स्टेंजाज होते हैं। Ode on his blindness heroic quatrain, Adonis Spencer, Adonis Spenserian 9 line के स्टेंजा में लिखा है, Troilus and Cressida 7 line stanza में लिखा है। गलत क्या है? On his blindness. On his blindness heroic quatrain में नहीं है, it is, it's a sonnet. और कौन सा फॉर्म है सोनेट का? That's patriarchal. Patriarchal जो है वो फॉर्म है, तो इसलिए इसका आंसर है B, on his blindness.
Lap me in soft Lydian airs, married to immortal verse, such as the meeting soul may pierce in notes with many a winding bout. The above lines appear in. Lap means soft Lydian airs. ये लाइंस हमें मिल्टन की पोयम अलीग्रो में देखने को मिलती हैं। अलीग्रो जिसका मतलब है हैप्पी मैन। ये पोयम, अ, मिल्टन ने एलिजाबेथन फॉर्म में लिखी है, अलीग्रो एंड पेंसेरोसो, और, अ, इन पोयम में कहीं से कहीं तक भी प्यूरिटन इम्पैक्ट जो है वो देखने को नहीं मिलता। Which of the following forms does Satan not take in Paradise Lost? Satan को जब, अ, हेल में फेंक दिया जाता है, उसके बाद वो एडम और ईव को टेम्प्ट करने के लिए जब पैराडाइज में आता है तो वो कौन-कौन सी फॉर्म लेता है? सबसे पहले वो लेता है, सबसे पहले वो शरब यानी कि एक एंजल, फिर उसके बाद कॉर्मोरेंट यानी कि एक बहुत बड़ा बर्ड, फिर उसके बाद वो लेता है टोड, और लास्ट में वो लेता है स्नेक की फॉर्म। ये फॉर्म जो है वो लेते हैं, अ, जो सैटन है जब, अ, वो पैराडाइज में एंटर करने के लिए ये फॉर्म्स लेता है, cherub, cormorant, toad and snake. जो फॉर्म सैटन नहीं लेता, अ, बिफूल करने के लिए एंजल्स को, वो है आउल। तो इसमें से ऑड वन आउट है आउल। इस तरीके से ये सीक्वेंस है, शरब, कॉर्मोरेंट, टोड, स्नेक, और लास्ट में जितने भी जो फॉलन एंजल्स हैं वो भी स्नेक्स में ही बदल जाते हैं। Who guards the gate of hell in Milton's Paradise Lost? अब इसमें ना दोनों ऑप्शन दे रखे हैं और दोनों ही हैं। भाई देखो ऐसा है कि सिन डॉटर है सैटन और जो डेथ है वो सन है सैटन और सिन का। सिन जो है वो सैटन के हेड से पैदा हुई है, फुल ग्रोन फ्रॉम बॉडी वो एक महिला है, नीचे से वो सरपेंट है, उसके वेस्ट पे हेल हाउंड्स जो हैं वो लिपटे हुए हैं, तो अंतड़ियां उसकी नोच रहे हैं, और सिन और, अ, सैटन की इंसेस्ट्रस रिलेशन की जो औलाद है वो है डेथ। ये दोनों अपने फादर के लिए हेल के गेट्स जो है वो गार्ड करते हैं और हेल से अर्थ तक के लिए, हेल से हेवन तक के लिए एक पुल बनाते हैं।
तो ये सिन और डेथ दोनों गार्ड करते हैं, तो इसीलिए ऑप्शन ए ऑप्शन डी दोनों ही हैं, आप एक को नहीं कह सकते। Sin and death both guard the gates of hell, तो इसीलिए ये डेथ और सिन दोनों है। Which poet made illustrations for Al Penseroso? सबसे पहले इलस्ट्रेशंस के बारे में बात करते हैं। ये इलस्ट्रेशंस का मतलब होता है paintings. Paintings, water colour paintings, लगभग 20 पेंटिंग्स अलीग्रो और पेंसिरोसो के लिए बनाई थी विलियम ब्लेक ने, जो पोएट पेंटर भी जाने जाते हैं। विलियम ब्लेक ने वाटर कलर पेंटिंग्स जो हैं वो बनाई थी, इलस्ट्रेशंस मतलब पेंटिंग्स जो हैं वो बनाई थी, कार्टून जैसे स्केचेस की तरह पेंटिंग, वाटर कलर पेंटिंग्स लगभग 20 के करीब पेंटिंग्स थी, अल पेंसिरोसो और अलीग्रो दोनों की बनाई थी। ऐसा नहीं है कि ब्लेक ने केवल इसी के लिए बनाया, उन्होंने तो बहुत सारी पेंटिंग्स बनाई हैं, जैसे पक की भी उन्होंने बनाई है। तो विलियम ब्लेक ने, जो कि एक रोमांटिक पोएट थे, उन्होंने मिल्टन के, he was very much influenced by Milton, और उन्होंने मिल्टन की ये दोनों पोएम्स अलीग्रो एंड अल्पेंसरोसो की वाटर कलर ड्राइंग्स जो हैं वो बनाई थी। तो इट इज विलियम ब्लेक, ठीक है जी, William Blake. What impelled the Milton, Milton the Puritan to employ the mask and compose Comus? सबसे पहले हम बात करते हैं, कॉमर्स एक मास्क है। मास्क उस समय जब लिखा जाता था, जिस समय मिल्टन ने लिखा, उस समय ये कोर्ट पोएट्स को, राजाओं को खुश करने के लिए लिखा जाता था। एक तरीके से डिबाउशरी को ये मतलब जो चरित्र लूज कैरेक्टर को जो है ये लो, जो लोग हुआ करते थे वो मास्क किया करते थे। मिल्टन ने इसमें प्योरिटी को डिबाउशरी के ऊपर विन करने के लिए मास्क जो है वो लिखा था। इसके अलावा ये अर्ल ऑफ ब्रिजवाटर के लिए लिखा गया था, Earl, Earl of Bridgewater Ludlow Castle में ये मास्क जो है वो लिखा गया था। इसके अलावा एक और इंसिडेंट है कॉमर्स, जिसमें कहा जाता है कि कॉमर्स को करने का क्या रीज़न था। हालांकि हेनरी लॉविस ने मिल्टन से कहा था कि इस प्ले को, इस कॉमर्स को लिखने और उसको करने के लिए, तो इसमें ये कहते हैं कि जो अर्ल ऑफ ब्रिजवाटर थे उनके ब्रदर इन लॉ ने आ, एक गहन जो है इनके एक, he had a relationship with a boy and he sodomized that boy, though the whatever be whatever relationship between them was mutual, was uh, consensuous, but um, it was not tolerated by the sister of uh, Earl of Bridgewater, and hence he was executed. The brother-in-law of uh, Earl of Bridgewater was executed. So just to show that purity wins, uh, eventually purity wins, he composed this मास्क। एगर्टन फैमिली का नाम क्लियर करने के लिए भी ये मास्क जो है वो लिखा गया था। और इस मास्क में, मास्क एक ऐसी टेक्निक थी जो कोर्ट पोएट्स यूज किया करते थे, कोर्ट राइटर्स यूज किया करते थे, और court writers were known for their debauchery. और मिल्टन ने इस तकनीक को यूज किया था एरिस्टोक्रेसी को प्रूव करने के लिए नहीं, बल्कि वर्चूज को दिखाने के लिए। तो इसमें जो ऑप्शन है to emphasize the virtue over debauchery, वैसे भी कॉमर्स जो सिंबल है वो डिबाउशरी का सिंबल है, तो emphasize the virtue over debauchery. भैया ये ऐसे क्वेश्चंस हैं जो बड़े अच्छे लॉजिकल क्वेश्चंस हैं, सब किसी को समझ में भी नहीं आते हैं, इसीलिए इनका एक्सप्लेनेशन मैं दे रही हूँ। और एक्सप्लेनेशन में मैं वो वो चीज़ बताती हूँ जो इनके आ, अंदर के फैक्ट्स होते हैं, जिससे कि स्टूडेंट्स को ये पता चले कि इनको रटना नहीं है, क्वेश्चन कैसे पूछा जा सकता है। ये सब प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस हैं, सारे प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस हैं, यूपी टीजीटी पीजीटी के ना हो लेकिन है प्रीवियस ईयर। तो आप ये देखिए कि किसी भी वर्क में से क्वेश्चंस कैसे पूछे जा सकते हैं। एक तरफ ये भी पूछा मिल्टन जी का जन्म कब हुआ था, मिल्टन जी की कितनी पत्नियां थी, और एक तरफ इस तरीके के क्वेश्चन, या कौन सी बुक में आगरा और जो है लाहौर का वर्णन है। तो आप लेवल खुद देख सकते हैं कि मैं इसीलिए वो क्वेश्चंस नहीं लेती जो हर कोई कराता है कि when was Milton born, when did Milton die, how many wives did Milton have. ठीक है, ये क्वेश्चंस भी आते हैं, but these questions can be prepared by at the end of student as well. तो मुझे लगता है कि वो करवाओ जो आप लोग बुक में पढ़ते हो, शायद रट भी लेते हो मगर उसका मीनिंग नहीं पता होता, इसीलिए मैं आप लोगों को ये चीजें जो हैं वो करा रही हूँ। Study the lines from Milton's sonnet and address to the nightingale, now timely sing before the rude bird of hate, farewell my hopeless doom in some grove nigh. What is the rude word of uh, hate referred to here? तो ये जो क्वेश्चन है कि मिल्टन के सोनेट में से ये जो एड्रेस करना है, ये पूछा गया है कि किस किस बर्ड के लिए। अब आप ये देखिए मिल्टन ने सोनेट्स जो लिखे हैं वो कितने सोनेट्स लिखे हैं, मिल्टन ने कितने सोनेट्स लिखे, उन्होंने जो है उनका आ, <clears throat> देखिए, मिल्टन ने जो सॉनेट्स लिखे, और मिल्टन ने मोस्टली जो उन्होंने जो सॉनेट की जो फॉर्म ली है वो पेट्रियार्कन सॉनेट्स लिखे हैं। उसमें से इंग्लिश सॉनेट्स भी हैं, लैटिन सॉनेट्स भी हैं। ये भी एक सॉनेट ही है उनका। Now timely sing before the rude bird of hate, farewell my hopeless doom in some grove nigh, what is the rude word of hate referred to here. इनमें से रूड वर्ड किसे जो है वो रूड बर्ड किसे कहा गया है? तो ये रूड बर्ड जो कहा गया है ये कुकू को जो है वो कहा गया है, ये कुकू बर्ड को कहा गया है। और ये कौन सा जो है वो सोनेट है ये भी मैं आपको बता देती हूँ। ये है ओ नाइटिंगेल, ये सोनेट है ओ नाइटिंगेल, ये मिल्टन का सोनेट है ओ नाइटिंगेल की ये लाइंस हैं। और ये एक कंट्रास्ट बताता है दो बर्ड्स के बीच में, नाइटिंगेल और कुकू के बीच में, और लव एंड हेट के बीच में ये कंट्रास्ट जो है वो बता रहा है। और ये भी है कि love is far more superior to hate. तो कुकू जो है वो हेट का सिंबल और नाइटिंगेल जो है वो लव का सिंबल इसमें बताया गया है। A crucial, uh, crucial aspect of Milton's divergence from the Petrarchan sonnet tradition concerns not on employed on the occasional nature of these sonnets but also. तो ये, ये भी एक क्वेश्चन, ये मतलब आप इस क्वेश्चन को अगर पढ़ के समझें तो अगर आप इस क्वेश्चन को पढ़ें तो मैं अब ये, अ, सामने से आपके हट जाती हूँ, जिससे क्योंकि वैसे ही मेरे बोर्ड पे आज मैं पूरा फुल स्क्रीन नहीं दिखा पा रही हूँ। A crucial aspect of Milton's divergence from the Petrarchan sonnet tradition concerns not on employed or the occasional nature of his sonnets but also, मतलब मिल्टन ने अपने सोनेट्स में क्या जो है वो दिया है। अ, देखिए एक एक करके इसके ऑप्शंस पढ़ते हैं। The presence of a slight pause, pause at the end of the fourth line, how the thought rhythm of the octave carried on into the sestet without any break, the rejection of the idyllic love poetry traditions of the Elizabethans, the rejections of the three quatrains and the couplet scheme of Shakespeare, the presence of Miltonic similes and images. तो अब ये जब हमने इसको पढ़ लिया तो इस क्वेश्चन को एक बार फिर दोबारा समझ लेते हैं कि मिल्टन ने पेट्रियार्कन सोनेट में कौन सी चीज को छोड़ दिया है। Not an employed or the occasional nature of the sonnets, but also, uh, Petrarchan concerns not an employed, not on employed or the occasional nature of this sonnet, but also. भाई मिल्टन ने जो एक चीज छोड़ दी है, क्रूशियल एस्पेक्ट है, वो क्या है? जो पेट्रियार्कन सोनेट होते हैं, सबसे पहले पेट्रियार्क जो है वो एक इटालियन पोएट थे। He used to write love sonnets for his beloved Laura.
तो जो जब सोनेट को, अ, इंग्लैंड में लाया गया तो सोनेट्स जो हैं 14 लाइंस में लव पोएम्स ही हुआ करती थी। अगर 154 सोनेट्स आप शेक्सपियर के देखें तो शुगर्ड सोनेट्स कहा गया उन्हें, क्योंकि वो भी 14 लाइन में बेसिकली शेक्सपियर ने अपना प्रेम जो है वो फेयर यूथ के लिए दिखाया। अब मिल्टन ने यही चीज़ इसमें से हटाई, उन्होंने लव एंड आइडियलिक पोएम जो डाइवर्जेंस है वो क्या है कि उन्होंने एलिजाबेथन्स के स्टाइल्स में एलिजाबेथन का जो स्टाइल था लव पोएम्स का वो इस सोनेट में से उन्होंने हटा दिया। तो यहाँ ये देखिए, the rejection of the idyllic love poetry traditions of the Elizabethan, उन्होंने उसमें से रिजेक्ट क्या करा है, idyllic love poetry traditions of the Elizabethans जो है हटाया गया। तो crucial aspect of Milton's divergence from the Petrarchan sonnet tradition concerns not on employed और the occasional nature of this sonnet but also the rejection of the, कि उन्होंने जो आइडियलिक पोइट्री है, जो, अ, लव पोएम्स हैं, वो अपने सोनेट्स में उन्होंने बेसिकली यूज नहीं करी है। Now the next question is, in the state of his blindness with whom Milton does not compare himself. अब पहले आप लोग जरा चा-, चारों जो ये हैं ये कौन-कौन है ये देखिए। सबसे पहले है ये है ब्लाइंड टेमायरिसिस, ये T H A M R, uh, T H A M Y R I S है टेमायरिसिस। ये कौन थे? ये जो दिखाया गया है ये एक, अ, पोएट दिखाए हैं ग्रीक माइथोलॉजी में, a poet in Greek mythology जो ब्लाइंड थे। क्या हो रहा है ये, पोएट इन ग्रीक माइथोलॉजी और हु लव्ड हैसिंथ्स, हैसिंथ्स नाम के एक यूथ को प्रेम करते थे। He was a blind, he was a blind man. ये जो ब्लाइंड मेयोनाइट्स दिया गया है ये होमर को कहा गया है। होमर जो कि ग्रीक पोएट थे, अंधे थे, होमर को जो है वो कहा गया है। और ये जो टायरेसिस एंड फीनियस है, टायरेसिस जो है ये कौन है? ये एक ब्लाइंड प्रॉफिट थे Tiresias, blind prophet of Apollo. ये ब्लाइंड प्रॉफिट ऑफ अपोलो थे, ये क्लेयरवॉयंट थे और इनको 7 साल तक एक कर्स दिया गया था लड़की के रूप में रहने का। फीनियस ये भी एक, अ, ब्लाइंड जो है वो किंग थे। अब ये सारे के सारे ब्लाइंड हैं। मिल्टन ने अपनी ब्लाइंडनेस की स्टेज में इन सभी से अपने आप को कंपेयर किया है, बस कंपेयर नहीं करा तो लिसिडस से। लिसिडस मैंने आपको बताया ये पोएट थे, अ, थियोक्रिटस के द्वारा इस टर्म को पोएट जो है उसमें उनके आइडल्स में बताया गया है, तो लिसिडस में उन्होंने ये चीज नहीं बताई है, बाकी सबसे उन्होंने खुद को कंपेयर करा है।
John Milton's Lycidas and Matthew Arnold's Thyrsis are examples of, ये दोनों के दोनों एलिजीज हैं और, अ, दोनों ने ही अपने अपने फ्रेंड्स की मृत्यु पर ये एलिजीज जो हैं वो लिखी हैं। एलिजी का एक फीचर होता है, क्यूबिसेंट मोटिफ होता है, वेयर are they, और एलिजी का एक होता है कि शुरुआत जो होती है वो पेसिमिस्टिक होती है मगर अंत जो होता है वो ऑप्टिमिस्टिक होता है। तो जॉन मिल्टन की लिसिडस और मैथ्यू आर्नल्ड की थायरिसिस दोनों के दोनों एग्जाम्पल हैं एलिजी का। The phrase bottomless perdition occur in Milton's. Bottomless perdition, uh, Milton की बुक 1 Paradise Lost में है और ये सैटन के लिए यूज किया गया है कि सैटन के लिए ये वर्ड नहीं, बॉटमलेस परडिशन तो कहा गया है हेल को कि जिसकी कोई लिमिट ही नहीं है। और ये बताया गया है कि सैटन जो है ये, अ, जो है हर्ल्ड जो है वो करेगा कहाँ, बॉटमलेस परडिशन में, यानी कि वो हेल में जो है जिसका कोई लिमिट ही नहीं है वहाँ पर वो उसको जो है वो फेंका गया है। वैसे भी फॉल 9 डेज तक था, तो उसमें जो है बॉटमलेस परडिशन जो है वो हेल को कहा गया है। Paradise Lost की बुक 1 में ये लाइन आती है जिसमें बताया गया है कि सैटन जो है वो बॉटमलेस परडिशन में उसका फॉल जो है वो दिखाया गया है। That glory never shall his wrath or might extort from me. ये जो लाइन है जब, अम, सैटन अपने फॉलोअर से कहता है तो क्या हुआ, हम एक लड़ाई हार गए, तो वो कहता है that glory never shall his wrath or might extort, कि वो जो ग्लोरी है ना वो मुझसे कभी नहीं ली जा सकती। क्या नहीं लिया जा सकता? मेरा करेज। कभी ना हार मानने की जो मेरी स्पिरिट है उसे कोई नहीं छीन सकता। तो that is the courage. Which of the following statement is not true of Areopagitica? Areopagitica ये जो वर्क था इसकी थीम थी फ्रीडम ऑफ, uh, स्पीच और freedom of, uh, press. Areopagitica licence और लाइसेंसिंग ऑर्डर 1643 के अगेंस्ट आया था। It came in 1644। It advocates the freedom of press. Uh, जो लाइसेंसिंग ऑर्डर 1643 था उसमें यह कहा गया था कि केवल जिनके पास अधिकार हैं और पूरी तरीके से जब तक बुक को, अ, सेंसर नहीं कर लिया जाता, पूरी तरीके से उसको नहीं पढ़ लिया जाता, अगर उसमें से कुछ हिस्से ऐसे हैं कि जो नहीं छपने लायक हैं तो that book will not be published. तो किसी को भी अपने हिसाब से कोई भी बुक पब्लिश करने की परमिशन नहीं थी। इसके अगेंस्ट ही मिल्टन ने ये एरियोपेजिटिका लिखा था। एरियोपेजिटिकस नाम के वर्क से ये इसका टाइटल लिया गया है, जो एक स्पीच थी जो आइसोक्रेट्स ने दी थी, जो कि एक, अ, ऑरेटर थे और एथेनियन ऑरेटर थे, उनके द्वारा ये स्पीच दी गई थी। और ये है freedom of press, freedom of whatever we want to write, Whatever you want to publish that should get published. तो एरियोपेजिटिका 1644 में पब्लिश हुई थी, बिल्कुल सही है। अनलाइसेंस प्रिंटिंग को, अ, आर्ग्यू करती है, बिल्कुल सही है। It is speech address to the parliament of England, ये भी सही है। It pleads for British privileges regarding free trade, ये गलत है, ये फ्री ट्रेड का एडवोकेसी नहीं करती, तो that is C. Who among the following was a contemporary of John Milton and wrote the Worthy Communication? It is said that his prose can be read easily when Milton must be studied. ये मिल्टन के समय में ही एक राइटर थे जेरेमी टेलर, और जेरेमी टेलर के लिए इनको कहा जाता है कि इनको शेक्सपियर डिवाइन जो है वो कहा जाता है। इसके अलावा इन्हें Shakespeare and Spenser of pulpit भी कहा जाता है। इनके लिए, अ, शेक्सपियर ऑफ, पहले तो एक टाइटल इनके लिए यूज किया जाता है शेक्सपियर ऑफ डिवाइंस। इसके अलावा इन्हें कहा जाता है Shakespeare and Spenser of pulpit. Jeremy Taylor जिन्होंने लिखी है द वर्दी कम्युनिकेशन, कम्युनिकेंट, अ, जो है, और ये वर्दी कम्युनिकेंट है। और जेरेमी टेलर, अ, ये क्रॉमवेल के समय में थे, एक क्लेरिक थे, अ, चर्च में, और इनका जो लिखने का स्टाइल था वो यही कहा जा सकता है कि इन्हें तब समझा जा सकता है, क्योंकि ये भी लैटिन और उसको इतना यूज करते थे कि जब आपको मिल्टन आपने अच्छे से पढ़ा हुआ है तो ही आप जेरेमी टेलर को समझ सकते हैं। तो जेरेमी टेलर को ही कहा जाता है शेक्सपियर ऑफ डिवाइंस या Shakespeare and Spenser of pulpit. और इनके बारे में ये कहा जाता था कि वे, ये जो व्यक्ति है इनको तब समझा जा सकता है जब मिल्टन को ढंग से पढ़ा हुआ हो। Where there is leisure for fiction, there is little grief. Where there is leisure for fiction, there. ये जो बात कही है ये डॉक्टर सैमुअल जॉनसन ने लिसिडस के बारे में कही है, और उन्होंने ये कहा कि Lycidas it is, it is called an elegy, मगर यहाँ पर उन्होंने वो ग्रीफ जो है वो दिख नहीं रहा है। इसमें उन्होंने अपनी थ्योरी ऑफ पोइट्री दी है, इसमें उन्होंने क्लर्जी पे सेटायर करा है, इसमें उन्होंने कोर्ट राइटर्स पर सेटायर किया है। तो इनका कहना था कि there is little grief in this poem, तो जॉन मिल्टन की लिसिडस के बारे में ये कहा गया है।
As Adam and leave, uh, Eve leave paradise hand in hand, uh, with wandering steps and slow, what is their con- consolation? जब एडम एंड ईव को बुक 12 में हेवन से निकाल दिया जाता है बिकॉज ऑफ, uh, uh, क्योंकि उन्होंने जो है आज्ञा को माना नहीं था, they ate that forbidden fruit, तो उनकी कॉन्सोलेशन क्या है? कॉन्सोलेशन ये है कि जब उनको उस हेवन से निकाला जाता है तो ये कहा जा गया है उनको कि वन डे एक ए, क्राइस्ट जो है वो आएँगे और क्राइस्ट उनके जो उनके पाप हैं उनकी उनको कम करेंगे, उनको खत्म करेंगे, and they will redeem that blissful seat again. वो उस ब्लिसफुल सीट को दोबारा से प्राप्त कर लेंगे। और ब्लिसफुल सीट कहाँ है? In the heart of man. वो इंसान के दिल में ही है वो ब्लिसफुल सीट, यानी कि भगवान का, का वो परमानंद, वो भगवान का जो हेवन है वो खुद के दिल में है। तो एडम एंड ईव जब पैराडाइज को लीव करते हैं तो एक कॉन्सोलेशन है कि one day Christ will come. तो ये है they are, they are comforted by their foreknowledge of the coming of Christ as redeemer of mankind. तो दैट्स बी, ये है इसका answer B. In Paradise Lost, which character narrates the story of the making of Eve from a rib in Adam's side? Adam जो है जब अपनी कहानी सुना रहा है कि how Eve was formed, कि सबसे पहले भगवान की ने जो कृति बनाई वो एडम को बनाया। When Adam felt lonely, तो एडम की रिब्स से ईव को क्रिएट करा गया। ये स्टोरी एडम ही सुना रहा है। तो ये है कहानी किसके द्वारा सुनाई जाती है? एडम के द्वारा ही सुनाई जाती है। John Milton's description of gold as a precious bane is best described as. Precious, अगर कोई वर्ड को हम प्रेशियस कह रहे हैं तो प्रेशियस का मतलब होता है बहुमूल्य, यानी कि अच्छा। और बेन का मतलब होता है कर्स, तो बहुमूल्य कर्स। तो एक चीज अच्छी, एक चीज उसकी opposite, oxymoron. That is an example of oxymoron. Milton's On His Blindness ends with an expression of the poet. Milton की On His Blindness जो है ये एक पोएम है जिसमें शुरू होता है कि पोएट ये कहता है कि when I consider how my light is spent, कि जब वो कहते हैं कि भाई मेरी वो भी उम्र का जीवन का आधा भी समय नहीं हुआ है और मेरी आँखों की रोशनी चली गई है, बट लास्ट में वो कहते हैं बट पेशेंस टू प्रिवेंट, कि जो those who bear the yoke of God they serve him best, कि जो भगवान के जो खड़े रहते हैं, दे दे ऑल्सो सर्व हु वेट, जो खड़े रहते हैं अपनी बारी का इंतजार करते हैं, वो भी भगवान को सर्व करते हैं। तो वो अपना फेथ दिखाते हैं गॉड में, भगवान के गॉड्स वे में अपना फेथ जो है वो दिखाते हैं। तो इसका आंसर है that's A. Who is the writer of Essays on Milton? Essays on Milton जो वर्क लिखा है वो थॉमस बेबिंगटन मेकॉले के द्वारा लिखा गया है। Essays on Milton is written by Macaulay. Which one was Milton's favourite? Milton की फेवरेट कौन सी थी? इस चीज का रेफरेंस हमें देखने को मिलता है डब्ल्यू जे लॉन्ग की बुक में कि मिल्टन की जो फेवरेट बुक थी that was Paradise Regained, a mini epic, a book, an epic that has only 4 books, और उसका स्टाइल भी सिंपल स्टाइल है और जिसकी थीम जो है सेंट ल्यूक्स गॉस्पेल से ली गई है। That epic was Milton's favourite epic, Paradise Regained. John Milton's Allegro invokes which grace with whom he means to live. Allegro का मतलब होता है हैप्पी मैन, ग्रेस मतलब देवी। किस देवी को इन्वोक करता है? गॉडेस ऑफ मर्थ। इसका बेहद खूबसूरत इलस्ट्रेशन बनाया गया है विलियम ब्लेक के द्वारा। अलीग्रो में वो जिस गॉडेस को इन्वोक करते हैं उस गॉडेस का नाम है मर्थ, खुशी, खुशी की देवी, Euphrosyne. In which of his tracts does Milton say he who destroys a good book kills reason itself, kills the image God as it were in the eye? Milton ने ये कहा है कि जो एक अच्छी किताब को नष्ट कर देता है, एक आप किसी इंसान को मार देते हैं तो वो गलत है, वो भगवान की इमेज को मार रहे हैं, लेकिन अगर आप किताब को मार देते हैं तो आप रीजन को ही खत्म कर देते हैं। और ये कहा है मिल्टन ने किसमें? एरियोपेजिटिका में, जिसमें उन्होंने फ्रीडम ऑफ प्रेस के बारे में, फ्री प्रिंटिंग के बारे में उन्होंने आर्ग्यू किया है। So that's all for today. बीच में थोड़ी सी गड़बड़ हुई और मेरी तरफ से मैंने तो नहीं करी मगर हो गई, तो जो है, अ, उस गड़बड़ को नज़रअंदाज करते हुए पढ़ते रहिए और पढ़, बढ़ते रहिए, पढ़ते रहिए, बढ़ते रहिए, स्टेप तो लीजिए, कामयाबी बहुत करीब है आपके। Thank you very much, bye bye.